Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की जो रेसिपी है वह है सेवन प्लस मंथ बच्चों के weight gain लंच या डिनर रेसिपी। वेजिटेबल से भरपूर यह रेसिपी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होती है, जो बच्चों को बहुत पसंद आती है। साथ ही ये काफ़ी फीलिंग भी होती है, जो इसे परफेक्ट लंच या डिनर रेसिपी बनाता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कुकर को गर्म कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, इसमें राई या सरसों के दाने ऐड करेंगे। जैसे ही राई चटक जाएगी, इसमें एक लहसुन की कली को बारीक काट कर ऐड करेंगे। एक छोटा आलू लिया है, इसका छिलका निकाल देंगे और छोटा छोटा इसे काट लेंगे। इसको कुकर में ऐड करेंगे। एक छोटी गाजर ली है, इसका भी छिलका निकाल देंगे और छोटा छोटा काट लेंगे। इसको भी कुकर में ऐड करेंगे। थोड़ी सी गोभी ली है, इसको भी काट लेंगे और इसको कुकर में ऐड कर देंगे। दो मटर लिए हैं, इनके दाने निकाल लेंगे और कुकर में ऐड कर देंगे। दो चम्मच टुकड़ी वाले चावल लिए हैं, इनको पानी से अच्छे से साफ कर लेंगे। इन साफ किए हुए चावल को कुकर में ऐड कर देंगे। अब इन सबको चलाते हुए आधा मिनट के लिए भूनेंगे। इसमें आधा ग्लास के करीब पानी ऐड करेंगे। इसमें थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अगर बच्चा टेन मंथ से छोटा है तो नमक अवॉइड करें। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर दो सीटी आने तक पकाएँगे। दो सीटी के बाद ढक्कन उठाकर चेक कर लेंगे कि राइस और वेजिटेबल्स अच्छे से पक गए हैं या नहीं। अगर पक गए हैं तो इसको मैशर की हेल्प से मैश कर लें या दरदरा ग्राइंड कर लें। आखिर में इसमें थोड़ा सा ग्रेट या मैश किया हुआ पनीर ऐड करेंगे। अच्छे से इसको मैश करेंगे। इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे, जो ऑप्शनल है, और इसको हल्का गर्म बच्चे को खिलाएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।